नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Sharad Choudhary और आप सभी का स्वागत है Awareness Tape में। तो दोस्तों फाइनली ये है मेरे चैनल की 100th video. गाइज़, अगर आप मुझसे पूछें कि यार मुझे अभी कैसी फीलिंग हो रही है तो I am pretty much excited यार, आप सब लोगों का इतना प्यार मिला और uh, मुझे लगा भी नहीं था कि यार मैं 100 वीडियोस जो है कंप्लीट कर पाऊँगा, बट फाइनली ये मोमेंट आ गया है। और इस वीडियो में मैं थोड़ा अपनी पूरी जो मेरी youtube की जर्नी रही है उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब ये चैनल की 100 Video है, जैसा कि मैंने कहा। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि यार 100 Video में ऐसा क्या स्पेशल होता है। तो सबसे पहले जो यूट्यूबर्स होंगे उनको आ, समझ में आ रहा होगा कि यार 100 Video एक अलग ही एक तरह का छोटा सा माइलस्टोन होता है, तो इस पर हमें खुशी है। और नेवरदलेस मैं अपने सब्सक्राइबर्स का जो है शुक्रिया करना चाहता हूँ कि उन्होंने मेरे चैनल को लाइक किया और उनकी इस चैनल से मदद हुई। जब भी मेरे को कमेंट्स आते हैं ना, मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ तो 95% जो कमेंट्स होते हैं वो पॉजिटिव कमेंट्स ही होते हैं, बहुत अच्छे कमेंट्स होते हैं। 5% नेगेटिव होते हैं तो उनको आप <laughs> इग्नोर कर सकते हैं, नेगेटिविटी हर जगह होती है, but let's don't worry about that. तो यार कमेंट्स पढ़ के मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, मुझे मोटिवेशन मिलती है और वीडियोस बनाने के लिए, मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं और इश्यूज़ को ट्रबल शूट कर पाऊँ और, और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वीडियोस में मेहनत करूँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच कर पाऊँ, उनकी मदद कर पाऊँ। आ, तो यहाँ पे जो आप लोगों ने देखा होगा कि सॉर्ट ऑफ जो कंप्यूटर है वो मेरा फोर्टे है और ट्रबल शूटिंग कराना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है गाइस। तो कभी भी जिस भी सब्सक्राइबर ने मुझे पर्सनली रीच करने की कोशिश की होगी, मैंने हमेशा अपना बेस्ट देने की कोशिश की है, मैं मैंने हमेशा उस बंदे की मदद करने की कोशिश की है। Be it any person, it it does not matter कि वो कहाँ से बिलोंग करता है या कैसा बंदा है, यार ये सब मेरे लिए मैटर नहीं करता है। जिस बंदे की प्रॉब्लम है, I try my very best to sort this out. Now अब मैं अपनी youtube की जर्नी की थोड़ी सी बात करता हूँ। जो लोग uh, थोड़े बोर हो रहे होंगे, I understand यार uh, कि आप uh, कोई लोग इतना इमोशनली कनेक्ट बना नहीं पा रहे होंगे, so you are pretty much free to go. ऐसा कोई मैंने यहाँ पे आपको बांध के नहीं रख रखा है और मुझे बुरा भी नहीं लगेगा, आप अभी वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। बट जिन लोगों को मेरी बातें समझ में आ रही हैं या जो लोग इमोशनली मुझसे कनेक्टेड हैं वो थोड़ी बहुत बात मेरी समझ रहे होंगे। तो हाँ, मैं जर्नी की बात कर रहा था, तो ओवरऑल जर्नी जो है बहुत ही अमेजिंग रही है। जैसा कि मैंने अपनी फ़र्स्ट पेमेंट जो मेरी आई थी उसमें भी मैंने बताया था कि एक टाइम पे मुझे नहीं लगता था गाइस कि मैं इस चैनल को जो है आगे बढ़ा पाऊँगा, और मैंने एक से डेढ़ साल तक इस चैनल पे कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी। बट फिर जो मेरी पिछली ही वीडियोस थी उस पर मुझे थोड़ा थोड़ा रिस्पॉन्स मिलने लगा। अगेन ये वाला लैपटॉप जो मैंने उसी वीडियो में दिखाया था, मैं यार इसको बार बार दिखाऊंगा क्योंकि यार इसी लैपटॉप की बदौलत है जो कुछ है। जितना इस लैपटॉप की निंदा हुई है ना, मतलब जितना इस लैपटॉप को जो स्टूडेंट्स ने जब ये डिस्ट्रीब्यूट हुआ था, जितना इसको नेगेटिव नेगेटिव थिंग्स बोला गया इस इस लैपटॉप के बारे में, उतना ही यार मैंने पॉजिटिव इसको बनाना चाहा है अपने चैनल पे। और मेरे को लिटरली नहीं लगा था यार कि मैं इस लेवल तक, यहाँ तक पहुँच पाऊँगा कि मैं ये 100 Video मैं अपलोड कर लूँगा। क्योंकि आपने देखा होगा, अगर आप मेरे चैनल को उठा के देखें तो 70% पोर्शन मेरे चैनल पे इसी लैपटॉप से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलेंगी। अब और थोड़ा पीछे की बात कर लेते हैं यार। आ, आ, मैं एक ऐसा बंदा था पहले, मतलब जो कैमरा शाय था और पीपल शाय भी था। मतलब मैं लोगों के सामने यार मेरी बोलती नहीं निकलती थी। और कैमरा तो आप भूल ही जाइए कि मैं कैमरा के सामने खड़े होके जो है <laughs> वीडियो जो है शूट कर लूँ। इनिशियली जब मैंने वीडियोस बनाना स्टार्ट किया तो इतने रीटेक्स होते थे, इतने रीटेक्स होते थे कि मैं क्या बताऊँ। ये मान लीजिए आप कि जब इनिशियली हम आ, मैंने जैसे बताया पिछली वीडियो में कि हमारी एक टीम हुआ करती थी, तो यार वो बेचारे परेशान हो जाते थे। मैं मतलब वहाँ पे खड़ा रहता था और वो उन वो मुझे बाकायदा स्क्रिप्ट दे देते कि यार ये है, इसको बोलना है। मैंने कहा ठीक है, मैं जैसे तैसे याद करता था। बट वहीं जब कैमरा रोल होके भैया अब अब तेरी बारी है, अब तेरे को बोलना है, तो वहाँ पे एक आधा सेंटेंस बोलने के बाद मेरी सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती थी। मैंने कहा यार ले ये तो हो गया। तो आप बिलीव नहीं करेंगे, एक दस मिनट की वीडियो को बनाने में ना हम पाँच से छः घंटे लगा देते और कभी कभी तो पूरा दिन ही लगा देते। मतलब क्या ही कोहराम मचाते थे हमें नहीं पता। <laughs> तो वो भी यार एक अलग एक्सपीरियंस था। तो आप देख सकते हैं कि अब मैं आपके सामने कितना फ्रीली बात कर पा रहा हूँ। It really improved my confidence a lot. और uh, अब अगर आप कहें कि एक छोटी सी ऑडियंस के सामने अगर पर्सनली भी जाके मैं अपने जो मेरा फोटे है कंप्यूटर्स या आप चैनल के बारे में कह लें या कोई टॉपिक है जिस पे मैं बात कर सकता हूँ, तो I can really much interact with the people, I can really much interact with you guys, जैसा कि मैं अभी कर रहा हूँ और करता आया हूँ। तो आ, जो भी आ, लोग जो चैनल खोलना स्टार्ट करना चाह रहे हैं, उनके लिए मेरी कुछ सलाह है अगर वो इस वीडियो को देख रहे हैं। सबसे पहला गाइस कि आपका पर्पस जो है वो क्या है। कभी भी आपका पर्पस youtube चैनल खोलने के लिए बस पैसा ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बस पैसा ही रहेगा तो आप देख सकते हैं कि youtube पे जो है कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। Now it's nothing like that कि आप बस आओ और आपको पैसा मिल जाएगा, नहीं यार, ऐसा नहीं होता है। You should so show your talent to you know on YouTube कि आप क्यों आए हो, क्यों आप लोगों को uh, क्यों आपको लोग पसंद करेंगे।
और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है गाइज़ कि आप लोगों की हेल्प करो, जिस भी चीज़ में कर रहे हो, अगर आपका हेल्पिंग नेचर है, अगर आप रियली हेल्प कर रहे हो तो आपके पास जो है पॉजिटिव फीडबैक ऑब्वियसली आएगा, ऑटोमेटिकली वो कन्वर्ट हो जाएगा पॉजिटिविटी में, तो उसकी कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बस अपना एक हेल्पिंग नेचर रखना चाहिए और सीरियसली अपने सब्सक्राइबर्स को हेल्प करना चाहिए, रादर देन कि just building up your number. यहाँ पे ये वो वाली बात नहीं है, जैसा कि मैंने कहा नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स मेरे लिए मैटर नहीं करता है, मतलब सब्सक्राइबर मैटर करते हैं, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यार कोई बंदा है जिसके एक मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन वो बंदा अब अपने सब्सक्राइबर को जो है कि कमेंट्स को जो है रिस्पॉन्ड ही नहीं करता है, या ठीक है I understand कि यार उस लेवल तक रीच हो जाने के बाद आपके साथ बहुत सारे कमेंट्स आते होंगे तो आप मिस आउट कर जाते होंगे, लेकिन यार जिन जिन कमेंट्स को आप पढ़ पा रहे हैं, जिन पे आप रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, एटलीस्ट उन पे तो आप रिस्पॉन्ड करिए। क्योंकि मैंने जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं काफ़ियों ने मुझसे बात की है और पता है उनका रिस्पॉन्स क्या होता है, वो ये कहते हैं कि यार आप ऐसे पहले यूट्यूबर हो जो हमें इतना टाइम दे रहा है, really thanks to you a lot. और मैं भी काफ़ी शौक हो जाता हूँ कि यार वो ऐसा बताते हैं कि यार काफ़ी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, वो ना ही उनके व्हाट्सएप का रिप्लाई करते हैं। और एक हमारे सब्सक्राइबर हैं I guess सूरज, सूरज भाई आपने मुझे ये बताया था कि यार एक सब्सक्रा जो आपने किसी सब्सक्राइबर से बात, सॉरी किसी यूट्यूबर से बात करने की कोशिश की होगी, मे बी बहुत बड़ा यूट्यूबर था, तो उसने I guess ये कहा कि यार मुझे क्यों ही कॉल कर रहे हो, मतलब क्या क्या मतलब बनता है आपका कॉल करने का मुझे। तो यार आप मतलब सब्सक्राइबर्स की वजह से चैनल है भाई, आपकी वजह से मेरा चैनल है। अगर मैं आपको ऐसे नेगेटिव वो दूंगा तो अब क्या मैं आगे बढ़ जाऊंगा? या जो भी वो ट्रिक अपनाते हैं वो फेक सब्सक्राइबर्स एंड ऑल जो भी है वो आगे बढ़ जाते हैं, बट यार मेरा ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं नहीं चाहता कि यार मेरे एक मिलियन सब्सक्राइबर हो जाए, नहीं, जितने हों भाई जेन्युइन बंदे हों। और जैसा कि मैंने कहा आप हमेशा मुझे रीच आउट कर सकते हैं, कभी भी आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर की ज़रूरत है, फेसबुक पे अवेलेबल है, और आप मुझे बस कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपको रीच आउट कर लूँगा, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब चीज़ें जो हैं जो मैंने अभी तक नोटिस करी हैं इस चैनल पे, लिटरली गाइज बहुत अच्छा लग रहा है। uh, मतलब बोलने के लिए तो मैं I can keep on talking keep on talking, ये वीडियो ख़त्म ही नहीं होगी, आप लोग भी अब काफ़ी बोर हो रहे होंगे, बट बस यही था गाइज। मैं जल्दी से अब इस वीडियो को रैप अप करूँगा कि यार बहुत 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 ज़्यादा धन्यवाद कि आपने इस चैनल को इस मुकाम तक पहुंचाया है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि आ, मैं इस लेवल तक पहुंच पाऊँगा, और इसने मेरी पर्सनालिटी को भी इन्हेंस किया। जैसा कि मैंने अभी वीडियो में आपको बताया कि मैं कैमरा शाय पर्सन था और मैं लोगों के सामने बोलने से भी कतराता था, तो ये सब भी इम्प्रूव हुई हैं। तो अगर इस चीज़ को आप एज अ पॉजिटिव वे लेके चलेंगे, जो भी बिगिनर यूट्यूबर्स हैं जो भी अपना चैनल स्टार्टअप करने की सोच रहे हैं। और हाँ गाइज़, एक और बात, कंसिस्टेंसी यार एक बहुत बड़ी बात है youtube पे, जो कि अगर आप रखेंगे तो ट्रस्ट मी गाइज, कभी ना कभी आपको अच्छे आ, जो रिस्पॉन्सेज हैं वो ज़रूर मिलेंगे। तो अच्छे आ, जो है नेक दिल रखिए, बस हेल्पिंग नेचर रखिए, कंसिस्टेंसी रखिए और पेशेंस रखिए, क्योंकि youtube बहुत ज़्यादा पेशेंस माँगता है। आपने कुछ कुछ चैनल मैंने ऐसे भी देखे हैं अभी आ, जिन पे आ, मतलब उनके 100-200 वीडियो ज़रूर हैं, बट अगर आप उस उनके इंडिविजुअल व्यूज़ देखें तो किसी पे 100, किसी पे 200 और फिर किसी पे 50, लेकिन वो स्टिल वो बंदे वीडियो बना रहे हैं। तो they have that much courage यार। I really मतलब हैट्स ऑफ उन गाइस को। मेरे अंदर उनसे शायद थोड़ा कमी है, but still I am learning. और uh, जैसे जैसे आप अपना कंटेंट को मतलब क्रिएट करते हैं ना, डेली सोचते हैं कि now what should I do, और अब मैं अपने सब्सक्राइबर्स की कैसे हेल्प करूं, या तो कोई इशू हो आप उस पर हेल्प कर सकते हैं, या फिर जो भी आपके माइंड में है जो आपको लगता है कि आप इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना के आप अपने ऑडियंस को जो है अच्छे से रीच आउट कर सकते हैं और उनकी प्रॉब्लम्स का समाधान कर सकते हैं, तो you are free to you are free guys, बिल्कुल कीजिए। और I guess जैसा कि मैंने कहा कि I can keep on talking talking, क्योंकि uh, बस I know I know मैं मैं कह रहा था कि मैं यार ख़त्म करने वाला हूँ, बट पता नहीं यार ये बातें मतलब आती जाती हैं, आती जाती हैं, आती जाती हैं। और बस एक और चीज़ गाइज, I know मैंने कहा था कि यार मैं जल्दी से रैप अप कर रहा हूँ, बस ये लास्ट चीज़ है। तो I am currently working in a B P O sector, तो you know मैं कॉल्स लेता हूँ, ईमेल्स लेता हूँ, चैट्स लेता हूँ, कस्टमर you know customers के इश्यूज रिजॉल्व आउट करता हूँ। प्रीटी मच टेक्निकल सपोर्ट वाला थिंग मुझे ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि वो मेरा फोर्टे है और उसमें मैं लोगों की हेल्प भी कर पाता हूँ। But I do not want to be in this industry in the first place. मैं कभी भी इस इंडस्ट्री में नहीं आना चाहता था, बट हालात कुछ ऐसे हुए uh, और ऑब्वियसली जो भी मेरे डिसीजंस हैं, somewhere I end up in this B P O sector. I always want to wanted to be a software engineer, but ठीक है यहाँ पे आ गए हैं। लेकिन uh, अब यहाँ पे आने के बाद मुझे बहुत ही अच्छी चीज़ें जो हैं देखने को मिली। कस्टमर सर्विस एक बहुत ही वाइड एरिया है, वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। तो ये भी एक चीज़ है जिसकी वजह से जिसने मेरी youtube वीडियोस को हेल्प किया है, क्योंकि मैं कस्टमर्स की वहाँ पे हेल्प कर पाता हूँ और you know the way of talking and this and that, तो उसने भी मेरी लाइफ को जो है इम्प्रूव किया है। आपका वर्क, आपका एनवायरनमेंट, ये काफ़ी डिपेंड करता है कि आप किस पर्सनालिटी के इंसान हैं और आपका नेचर कैसा है, काफ़ी काफ़ी डिफाइन होता है उन सब चीज़ों से। और बस एक बात और कि जो जिस भी स्टेज पे आप अभी हैं ना गाइस, कभी भी अपने आप पे मतलब किसी दूसरे को ब्लेम करने की बजाय, किसी दूसरे पे एक्सक्यूजेस थोपने की बजाय, आप अपनी लाइफ को एक बार रिवाइंड करके देखिए तो आप ध्यान से अपनी लाइफ को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जिस भी मुकाम पे आज आप हैं ना, कहीं ना कहीं वो आपकी ही के डिसीजन होते हैं। इस ये बस कहने के लिए हो जाता है कि यार I can blame this person, ये उस वजह से नहीं हो पाया, ये इस वजह से नहीं हो पाया, but to be to be very honest, कहीं ना कहीं आप ही जिम्मेदार होते हैं uh, जहाँ पे भी आप हैं। लेकिन ऑब्वियसली गाइज लाइफ में कभी भी देरी नहीं होती है, you can always stand up और uh, आप जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। So there is no you know अगर अभी आपको समझ में आ जाता है, I know मैं थोड़ा कंफ्यूज सा हो गया हूँ, but that is pretty much it guys from my end. So I hope कि आपको ये वीडियो uh, ये वीडियो जो है वो अच्छी लगी हो, तो please hit the like button guys, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दें। और uh, जितनी जो मैंने बकवास की है, अगर लोग मुझे पहले ही छोड़ के जा चुके हैं तो ऑब्वियसली वो ये लास्ट वाला पार्ट नहीं देख रहे होंगे, बट जो गाइज देख रहे हैं thank you, thank you, thank you, thanks a lot. And uh, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि मैं ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट जो है लेके आता रहता हूँ। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।